भर देते हैं। ऐसे ही वीरों की प्रेरणादायक कहानियां लेकर हम फिर लौटेंगे। आजादी की अमृत कहानियां, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय और नेटफ्लिक्स द्वारा प्रस्तुत।
हमारे इस खास प्रोग्राम में आज बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर के फ्रांस दौरे के सिग्निफिकेंस।
इसका सिग्निफिकेंस नीता तीनों जगह है, इंडिया के लिए है, फ्रांस के लिए है, हमारी रीजन के लिए है और ग्लोबल लेवल पे है।
हम्म
भारत और फ्रांस ने मिलकर एक जो पूरे अफ्रीका में इंटरनेशनल सोलर अलायंस के तहत वहाँ के जो second tier cities, third tier cities, उसमें सोलराइजेशन के प्रोजेक्ट ज्वाइंटली शुरू किए।
इनडायरेक्टली हम क्या है कि हम एक ऐसे लीडरशिप को अज्यूम करते हैं कि हम ग्लोबल साउथ की लीडरशिप ले रहे हैं।
इंडिया को वर्ल्ड स्टेज पे अगर ज़्यादा बड़ा रोल मिलता है तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बढ़ जाती है।
Duniya Mere Aage जुमेरात रात साढ़े आठ बजे और बरोज़ जुमा साढ़े बारह बजे सिर्फ dd urdu पर।
मिस्टर मदन लाल ढींगरा, मैं आयरिश न्यूज़पेपर का रिपोर्टर हूँ।
ये जो मजदूर चुपचाप है ना आज, इनकी खामोशी एक दिन तूफान लेकर आएगी। कामगार सेना जिंदाबाद।
सुना था बड़े घर के बिगड़े नौजवान ऐसी बड़ी बड़ी बातें करते हैं,
और होते हैं कुछ बिगड़े नौजवान जो वो कहते हैं वो करके दिखाते हैं।
बस अपने जैसे सौ लोग और दे दो मुझे मदद, अंग्रेज हमारी धरती छोड़कर भागने पर मजबूर हो जाएंगे।
स्वराज में देखिए क्रांतिकारी मदन लाल ढींगरा की महान गाथा।
आदाब, मैं नीता सिंह हाजिर हूं दुनिया भर की सोशियो पॉलिटिकल, स्ट्रेटेजिक और इकोनॉमिक इश्यूज पर खास प्रोग्राम लेकर Duniya Mere Aage। हमारे इस खास प्रोग्राम में आज बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर के फ्रांस दौरे के सिग्निफिकेंस यानी अहमियत की। जी हाँ, प्राइम मिनिस्टर ने हाल ही में फ्रांस का दौरा किया है, जहां उन्होंने फ्रेंच प्रेसिडेंट के इनविटेशन पर गेस्ट ऑफ ऑनर की हैसियत से बास्टिल डे परेड में हिस्सा लिया है और इस दौरान दोनों मुल्कों में डिफेंस सेक्टर में मजीद कोऑपरेशन पर इत्तेफाक किया गया और भारत और फ्रांस रिलेशन के अगले 25 वर्षों के लिए एक रोड मैप का आउटलाइन पेश किया गया है। आज हम बात करेंगे कि प्राइम मिनिस्टर के इस विजिट की आज के दौर में कितनी अहमियत है और इसके क्या-क्या अचीवमेंट्स रहे हैं। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं तीन खास मेहमान। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के former secretary ambassador Virendra Gupta, Jawaharlal Nehru university में सेंटर फॉर यूरोपियन स्टडीज से डॉक्टर शीतल शर्मा और Indian Institute of Foreign Trades में एचओडी प्रोफेसर राम सिंह।
Welcome to our studio. Professor Ram, आपसे जानना चाहेंगे कि अगर हम वर्ल्ड सिनेरियो में बात करें, अगर हम देखें कि इंडिया जो है इस समय लार्जेस्ट फिफ्थ इकॉनमी है और looking towards to become the third largest economy, तो इस इस विजिट को आप किस तरह से देखते हैं?
देखिए, भारत की जो आने वाला पोटेंशियल मैंने बताया, दस सालों में लगभग लगभग हम जो तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने जा रहे हैं और फ्रांस भी इसको देख रहा है और उसको देखते हुए दोनों देशों की लीडरशिप ने सहयोग करना शुरू कर दिया। मैं कुछ एग्जाम्पल से बताऊं, जैसे दोनों देशों ने मिलकर दोनों दोनों देशों ने मिलकर ये निश्चित किया है कि वो एक ज्वाइंट फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट के लिए एक इंजन का निर्माण, जेट इंजन का निर्माण, ऑल्दो हमने यूएस के साथ भी एक एग्रीमेंट किया है जल्दी में, जहां पर वो हमें तेजस का जी कंपनी का जो F four zero four, F four one four engine देने के लिए तैयार हो गए हैं। लेकिन अगर आप उसके क्लॉजेज पढ़े तो उसमें केवल जो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर बात की जा रही है हंड्रेड परसेंट, लेकिन एट्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं है। ये ऐसा है जैसे एक आपने किसी को फिशिंग करना सिखा दिया और साथ में कहा भी ये कंडीशन है, आपको जब भी आपको फिशिंग करनी हो हुक और जो उसका जो सिस्टम होगा मुझसे खरीदना पड़ेगा। फ्रांस के साथ हमारा संबंध ऐसा नहीं है। जो साफरान के साथ डीआरडीओ का समझौता हुआ है वो उसके टू डायमेंशन है। एक तो इंजन का डेवलपमेंट 114 न्यूटन थ्रस्ट पावर का इंजन, जो कि जी के इंजन से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा, एम का जो हमारा नया एम का जो क्राफ्ट होगा। और आने वाले दिनों में भारत के पास, जैसे मैंने आपको बताया कि हमारी जो रणनीति है उसकी, उसमें जो आने वाले दिनों में डिफेंस एक बहुत बड़ा क्षेत्र होगा। हमारे पास इस समय केवल जो थर्टी थर्टी टू के आसपास स्क्वाड्रन है, हमें फोर्टी फोर चाहिए to effectively deal with with two front war with Pakistan and China. और उसमें फ्रांस हमारा सहयोग कर रहा है टू डेवलप ए एम का, जिसमें कि इंजन का निर्माण साफरान और इसके बीच में किया जाएगा। मैं एक एग्जांपल लिया, भारत सरकार ने इस साल अपने स्पेस सेक्टर को प्राइवेट सेक्टर के लिए खोलने का निर्णय किया है। भारत और फ्रांस के स्पेस सेक्टर को एक्सप्लॉइट करने के संबंध वर्षों, मैं कहूंगा दशकों पुराने हैं। जैसे कि जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट को लॉन्च करना और जियो स्टेशनरी सैटेलाइट को लॉन्च करना, एक की कैपेबिलिटी भारत के पास ज्यादा अच्छी है और एक की कैपेबिलिटी फ्रांस के पास ज्यादा अच्छी है। अगर सैटेलाइट को लॉन्च करना है या सैटेलाइट की मैन्युफैक्चरिंग है, भारत ज्यादा स्ट्रांग है। आने वाले दिनों में जैसे स्पेस इकोनॉमी बनेगी, जब भारत की इकोनॉमी बड़ी होगी, इसको हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी लेके जाएंगे। हमें इसके फ्रांस के साथ सहयोग की आवश्यकता है। जो फ्रेंच गुआना में उनका एक बेस है, हरियाणा उनकी कंपनी है, उसके साथ हमारा निरंतर सहयोग बढ़ रहा है। इसके साथ साथ न्यूक्लियर एनर्जी को किस तरीके से और आगे ले, ले जाया जाए, इसके लिए भी काम कर रहे हैं। तो अगर भारत को विश्व की तीसरी अर्थव्यवस्था बनना है तो हमने कुछ क्लासिकल इंडस्ट्रीज को आइडेंटिफाई किया, जिसमें कि नंबर वन जो हमारा डिफेंस सेक्टर जो हमारा जिसमें हमें इंपोर्ट सब्सटीट्यूट करना और as a reliable exporter of defence products बनना है। इसके साथ साथ न्यूक्लियर एनर्जी, फार्मास्यूटिकल, इसके साथ साथ इंजीनियरिंग सेक्टर्स जो कि हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स इससे रिलेटेड जो है, फिर capital goods and machinery, electrical components and all that, और ऑटोमोबाइल का क्षेत्र। ऐसे करीबन हमने 11-12 क्षेत्र आइडेंटिफाई किए हैं जो दुनिया के ट्रेड का लगभग 60-65% रिप्रेजेंट करता है। दोनों देश मिलकर इन क्षेत्रों में सहयोग बढ़ा रहे हैं ताकि जो उनकी आने वाली जो जो साझेदारी हो वो म्यूचुअल ट्रस्ट पर और एक दूसरे के प्रति रिस्पेक्ट पर और एक दूसरे के प्रति सम्मान पर आधारित हो, जिससे कि जो उसके फ्रूट्स हैं आने वाली आने वाले दिनों में दोनों देश देशों के उनकी जनता को मिले। इसमें हमारे पास जैसे चीप लेबर और जो हमारा क्या कहते हैं उसके साथ लैंड और लेबर भारत के पास बहुत आयत है, लेकिन कैपिटल की कमी है। ज्यादा इन्वेस्टमेंट भारत को चाहिए होगा फ्रांस से, और वो फ्रांस उसके लिए एग्रीड है, they will supply capital to us in critical sectors, जिसमें कि हम सहयोग करके इस रणनीतिक साझेदारी को जिस जिसकी जियो स्ट्रेटेजिक डायमेंशन के साथ साथ जियो इकोनॉमिक डायमेंशन को भी और ज्यादा मजबूत करेंगे। तो महत्वपूर्ण सेक्टर होंगे फार्मास्यूटिकल, फूड प्रोसेसिंग, इसके साथ साथ हमारा मैंने आपको बताया इलेक्ट्रॉनिक्स, कैपिटल गुड्स, इलेक्ट्रिकल और स्टील सेक्टर में भी दोनों देशों ने अपना सहयोग, खास तौर से स्पेशलिटी स्टील जहां भारत एक बहुत बड़ा नेट इंपोर्टर है, हमने अभी पीएलआई इंसेंटिव्स भी दिए हैं, उस क्षेत्र में भी फ्रांस ने अपना इन्वेस्टमेंट जो है करने का अपना जो इच्छा व्यक्त करी है। तो देखा जाए तो दोनों देशों की जो लीडरशिप है उसने बहुत ही वृहद पृष्ठभूमि तैयार करी है और ये आने वाला समय बताएगा कि कंपनियां कैसे सहयोग करेंगी। मैं एक एग्जाम्पल के रूप में बताऊं, फ्रांस के स्टॉक एक्सचेंज पर जो 40 कंपनियों की लिस्टिंग होती है, जैसे भारत में बी एस ई 30 या एन एस ई 50 या एन एस ई 100 होता है, जो टॉप की कंपनियां हैं जो रजिस्टर्ड है फ्रांस के जो स्टॉक एक्सचेंज में, उसमें से 39 कंपनियों का किसी ना किसी रूप में या तो इन्वेस्टमेंट या बिजनेस भारत में है। ये हमारी जो जो बिजनेस की गहराई है और उस और दिखाता है और ऊंचाइयां छूने का अब समय है। भारत बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था है, कैपिटल फ्रांस की आएगी, टेक्नोलॉजी आएगी और जो लेबर होगी चीप हमारे देश की और मार्केट हमारे देश की, भारत के लिए भी जहां पर साजो सामान बनेगा और हम उसको अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी बेचने का प्रयास करेंगे।
जी बिल्कुल प्रोफेसर राम, तो इंडिया और फ्रांस बहुत से ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जिस पे कि कोऑपरेट कर रहे हैं और दोनों को ही इससे फ़ायदा होगा। अम्बेसडर साहब, अगर हम इंडिया फ्रांस की बात करें तो कौन सी ऐसी सिमिलैरिटीज़ हैं जो कि उनको एक बहुत मजबूत पार्टनर्स बनाती हैं, पार्टनरशिप देती हैं और आगे वे फॉरवर्ड देती हैं कि 25 साल के लिए प्लान रोड मैप तैयार किया और 25 साल पुराना पार्टनरशिप है?
देखिए, दोनों ही बड़ी ताकतें हैं। फ्रांस एस्टैब्लिश्ड वर्ल्ड पावर है और इंडिया एक इमर्जिंग पावर है।
इकोनॉमी बहुत तरक्की तेज़ी से कर रही है। तो ऐसी हालत में एक ब्रॉड कॉन्स्ट्रक्ट अगर देखा जाए तो एक तरफ वेस्टर्न अलायंस है, चाहे किस कोई भी नाम दें, नेटो करें या वेस्टर्न अलायंस, और दूसरी तरफ रशिया है और रशिया के साथ चाइना इकट्ठा है। तो ये जितने भी वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं उनकी ये कोशिश है कि इंडिया जो बीच में खड़ा हुआ है उसको अपनी तरफ कैसे खींच लें।
हम्म।
तो एक तो ये वजह है कि आप पहले देखें अमेरिका ने बड़ी आवभगत करी और बड़े अच्छे रिलेशनशिप करना चाह रहा है, फ्रांस भी है और बाकी सारे वेस्टर्न कंट्रीज़ वही क्यों लेते हैं? आ, इंडिया की एक बढ़ती हुई इकोनॉमी, इंडिया का बढ़ता हुआ मार्केट, ये सब सब देशों का है।
हम्म। हम्म।
लेकिन फ्रांस में एक अलग बात है जो कि अच्छी बात है कि बाकी लोगों में एक बनावटीपन है।
हम्म।
फ्रांस ने हमारे साथ हमेशा सच्चाई से हमारे साथ खड़े रहे। अब 98 की बात करें, 98 में फ्रांस हमको कोई बहुत बड़ा डिफेंस सप्लायर नहीं था, ना ही राफेल की बात चल रही थी, लेकिन उसके बावजूद भी अब ये इंडिया ने न्यूक्लियर वेपन एक्सप्लोड किया पोखरा में, तो सारे के सारे वेस्टर्न कंट्रीज जिनकी कोई औकात भी नहीं है, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया वो तो बहुत छोटे छोटे कंट्रीज हैं, तो ये कंट्रीज भी बहुत शोर मचाने लगे।
हम्म। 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 जी।
बाकी अमेरिका नाराज़ हो तो मुझे समझ में आता है, लेकिन सबसे ज़्यादा तो ये कंट्रीज, फ्रांस ने नहीं बोला, फ्रांस आपको आपके अंडरस्टैंडिंग दिखाई हमको।
हम्म। हम्म।
तो हर वक्त में जो है, अभी हमारे साथ जब चाइना की प्रॉब्लम हुई दो तीन साल पहले, तो उस वक्त में भी फ्रांस ने हमको बहुत अंडरस्टैंडिंग दिखाई।
हम्म।
तो एक ग्लोबल स्ट्रेटेजिक लैंडस्केप में फ्रांस ने हर मर्तबा हमको जो है ये हमको समझ में आता है कि फ्रांस एक हमारा एक अच्छा पार्टनर की तरीके से है।
हम्म।
तो फ्रांस और इंडिया के रिलेशनशिप अच्छे रहेंगे तो उससे मेरा ख्याल है दोनों देशों को फ़ायदा है, दोनों देशों की एक जो स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट है वो सर्व होता है।
हम्म। हम्म।
और बायलैटरल तो जिक्र हुआ ही कि बायलैटरल हम दोनों जो है एक डाइवर्सिटी से दूसरे देशों पर भी एक असर जाता है ना, कि जो हमारे ट्रेडिशनल डिफेंस सप्लायर्स हैं उनको अगर ये पता चले कि नहीं इंडिया फ्रांस से भी खरीदने के लिए तैयार है, तो इससे जो है हमको अपने जो सौदे हैं वो अच्छे तरीके से हम उसको नेगोशिएट कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
दूसरी बात, फ्रांस जो है, जैसा प्रोफेसर साहब ने बताया कि I think जितने हमारे डिफेंस सप्लायर्स हैं उनमें फ्रांस सबसे ज़्यादा विलिंग है and ready to collaborate with us for joint manufacturing. तो मेक इन इंडिया, इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर डेवलप हो, हम जितनी चीज़ों की हमको ज़रूरत है वो हम खुद बनाएं। आ, ये एक बहुत फ़ायदे की चीज़ नहीं है, बल्कि मैं समझता हूँ बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारी इतनी रिक्वायरमेंट्स हैं कि हम सिर्फ इंपोर्ट पे जो है वो बसर नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए हमारे लिए ये बहुत अहम मुद्दा है कि हम जिस कंट्री से डिफेंस का रिलेशनशिप हमारा हो, जिससे हम डिफेंस सप्लाईज लें, वो हमको आगे आने के वक्त में हमारे साथ मिल के हमको सपोर्ट करे मैन्युफैक्चरिंग के लिए। तो आई थिंक इस मामले में फ्रांस का हमारे साथ अच्छा रिलेशनशिप है।
जी, तो आ, बताया आपने कि किस तरह से फ्रांस और इंडिया का रिलेशनशिप है और कौन-कौन सी सिमिलैरिटीज़ इनके बीच में है। डॉक्टर शीतल, अगर हम प्राइम मिनिस्टर की फ्रांस विज़िट की सिग्निफिकेंस की बात करें तो तमाम एरियाज़ हैं जहां पर कि कोऑपरेशन की बात हो रही है। अगर हम पीपल टू पीपल कनेक्ट की बात करें, अगर हम एजुकेशन की बात करें, कल्चरल डेवलपमेंट टाइज की बात करें, उसके बारे में आपसे समझना चाहेंगे किस तरह का इम्पैक्ट पड़ेगा।
नीता, फिर से एक बार देखें कि नॉर्थ साउथ, ग्लोबल नॉर्थ और ग्लोबल साउथ की बाइनरी है या ईस्ट और वेस्ट की है। वेस्ट ईस्ट की तरफ देखता है तो किसकी तरफ देखेगा? जाहिर सी बात है कि इंडिया की तरफ देखेगा, क्योंकि ग्लोबल ईस्ट में या ग्लोबल साउथ में, अगर साउथ में खैर चाइना को तो मैं नहीं कहूँगी, बट अगर इस तरफ की countries west versus the rest देखा जाए तो दो सबसे बड़े कंटेंडर्स हैं, एक तो चाइना है और एक इंडिया है। और अगर आप चाइना की परसेप्शन देखें बनस्बत इंडिया के तो, तो बहुत ही आ, सारी स्टोरी बदल जाती है। तो सबसे आ, पहला जो हमारा कंटेंडर है या जिसको ट्रॉफी मिलनी चाहिए वो एक तरह से इंडिया है, जो हमारी डिस्कशंस में निकल कर आ रहा है। दूसरा कि आगे एजुकेशन सेक्टर या डायस्पोरा की बात। अब डायस्पोरा बहुत महत्वपूर्ण होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत खास अहमियत रखता है किसी भी देश के रिलेशनशिप में। फ्रांस में हमारा जो डायस्पोरा है वो रीयूनियन आइलैंड जो उनका टेरिटरी है यहाँ पे काफ़ी तादाद में मौजूद है और ये एक तरीके से कल्चरल कनेक्ट बनाता है। हालांकि लैंग्वेज हमारे तरफ से एक बैरियर रहा है, बट वो भी जो है वो धीरे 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 इंग्लिश स्पीकिंग होने की वजह से काफ़ी एडजस्टमेंट होता है। और इंडिया जो है हमेशा से, अगर आप डायस्पोरा को देखें इंडिया का, और मैं पर्टिकुलरली यूरोपियन कंट्रीज़ की बात कहूँगी क्योंकि यूएस तो वैसे इंग्लिश स्पीकिंग और काफ़ी मल्टीकल्चरल समझा जाता है, बट यूरोप की जो छोटे नेशंस हैं वहाँ पे भी कुछ कंट्रीज़ हैं जिसमें डायस्पोरा की बहुत तादाद है। यूके एक है, वो कॉलोनियल लिंक्स थे, बात अलग है। दूसरे नंबर पे आता है कि अगर हम कॉन्टिनेंटल यूरोप में देखें तो नीदरलैंड्स में हमारा हिंदुस्तानी सूरीनामीज जो हैं, जो ट्वाइस माइग्रेंट हैं, और फिर फ्रांस है या इटली या स्पेन, ये तीन चार कंट्रीज़ हैं जिसमें डायस्पोरा की अच्छा नंबर है। अब आप ये देखिए कि फ्रांस में जो इंडियन डायस्पोरा है, और डायस्पोरा की एक खासियत है, हमारे जो लोग हैं, हमारे भारतीय मूल के लोग हैं, इनको बड़ा लॉ अबाइडिंग समझा जाता है। ये वहाँ जाते ही वहाँ के होस्ट कल्चर में बड़े अच्छे से मिक्स हो जाते हैं, एडजस्ट हो जाते हैं, वहाँ के तौर तरीके सीख लेते हैं और एट द सेम टाइम ये अपने को भी अपने कस्टम्स, कल्चर, वैल्यूज़ को इंटैक्ट रखते हैं। तो एक बहुत ही प्यारा स्मूथ एडजस्टमेंट ट्रांजिशन होता है जो कि बहुत ही अच्छा है होस्ट कंट्री के लिए भी और होम कंट्री वाले लोगों के लिए भी। तो हम प्रोलिफरेट करते हैं। इनफैक्ट अगर आप देखें तो जो साउथ एशिया से जितना भी, मैं साउथ एशियन रीजन से कहूँगी, जितना भी डायस्पोरा गया है, काफ़ी हद तक दूसरे देशों के लोग भी जो है अपने को इंडियंस आइडेंटिफाई करते हैं। तो इतना हद तक है कि आप समझ लीजिए कि इंडिया कह, अपने को इंडियन कहलाना कितनी you know अहम बात है कि आप अपने अपना रीजन छुप, रिलीजन छुपा के, अपना नेशन छुपा के और अपने आप को इंडियन क्लेम कर रहे हैं। तो डायस्पोरा की बहुत अच्छी परसेप्शन है और ये बहुत मैटर करती है कि कल्चरल कनेक्ट किस तरह बने।
हम्म। हम्म।
धीरे धीरे जो है, हालांकि ये बिग टिकट प्रोग्राम्स नहीं है, हालांकि डिफेंस में, साइंस, टेक्नोलॉजी, स्पेस, इन सब में छोटे जो सेक्टर्स हैं वो खो जाते हैं, बट कहीं पे भी देखिए कि इंडियंस जो है अब तक यूएस ड्रीम को चेरिश करते थे, अब एक यूरोपियन ड्रीम भी है, यूके ड्रीम ड्रीम भी है और एक थोड़ा हद तक फ्रेंच भी आएगा धीरे धीरे होराइजन पे, क्योंकि जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ ज़्यादा नंबर तो नहीं है, पंद्रह बीस हज़ार के करीब स्टूडेंट्स हैं जो बहुत ज़्यादा इनकरेजिंग नहीं है, बट धीरे धीरे ओपन हो रहा है सेक्टर।
हम्म।
और फ्रांस की और इंडिया की जो आ, दूसरे क्षेत्र हैं जिनको आप कहते हैं कल्चरल डिप्लोमेसी या पब्लिक डिप्लोमेसी इनिशिएटिव्स हैं, जो पब्लिक की नज़र में आते ही नहीं है। मैं इसलिए कहूँगी क्योंकि यूरोपियन स्टडीज़ में जब हम यूरोपियन यूनियन की बात करते हैं, आज आप किसी को भी पूछिए कि फ्रांस की एम्बेसी किधर है, यूके की किधर है, कि फलां देश की किधर है, सबको पता होगा। बट अगर हम ये पूछें कि head of the delegation of European Union कौन है या कहाँ बैठते हैं, उनका ऑफिस कहाँ है, तो European Union as a as as a unit जो है 27 मेंबर स्टेट्स को रिप्रेजेंट करता है, उसके बारे में खासा जानकारी लोगों को नहीं है। आ, सिर्फ कुछ यूनिवर्सिटी लेवल पे है या कुछ डिप्लोमेटिक लेवल पे है, टियर टू सिटीज़ थ्री तक तो पहुंच भी नहीं पाती है। तो ऐसे में फ्रांस की साझेदारी बहुत सारे सेक्टर्स में है, जैसे जेंडर के लिए, इक्वालिटी के लिए काम कर रहे हैं, ग्रीन टेक्नोलॉजी के लिए काम कर रहे हैं, फिशिंग एरिया में, मतलब कोस्टल एरियाज़ में बहुत सारे ऐसे एनजीओज के साथ इनके समझौते हैं जहाँ पे ये अपलिफ्टमेंट, एम्पावरमेंट, कैपेसिटी बिल्डिंग के एरियाज़ में काम कर रहे हैं। तो ये कंटिन्यू होता रहेगा, इसके नंबर ऑफ एंगेजमेंट्स बढ़ते रहेंगे। और ये इंडिया के कई ऐसे प्रोग्राम जो प्रेजेंट गवर्नमेंट के हैं, जैसे अर्बन डेवलपमेंट है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है, मेक इन इंडिया है, या स्मार्ट सिटी के प्रोजेक्ट्स हैं, ट्रैवल, टेक्नोलॉजी, मोबिलिटी, इन सब में कहीं ना कहीं छोटे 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 रूप में एंगेजमेंट्स जो हैं वो हमारे जो ग्रेटर गोल्स हैं उनमें बहुत सहायता देंगे, बहुत मदद करेंगे।
बिल्कुल, आपने बहुत तफसील से बताया कि किस तरह से छोटे-छोटे एंगेजमेंट्स हैं जो आगे बहुत बड़े डेवलपमेंट की ओर लेके जाएंगे। प्रोफेसर राम, आपसे जानना चाहेंगे कि हम बात कर रहे हैं इंडिया के फ्रांस विजिट के सिग्निफिकेंस की, आपसे एक कंक्लूडिंग रिमार्क।
हाँ जी, देखिए, भारत और जो फ्रांस है अभी वो को डेवलपमेंट और को प्रोडक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं और इसके साथ साथ मैं कहूँगा को सर्विसिंग की तरफ भी बढ़ रहे हैं। पहले मैं को सर्विसिंग के एग्जाम्पल के रूप में आपको बताऊं, भारत और फ्रांस ने मिलकर एक जो पूरे अफ्रीका में इंटरनेशनल सोलर अलायंस के तहत वहाँ के जो second tier cities, third tier cities, उसमें सोलराइजेशन के प्रोजेक्ट ज्वाइंटली शुरू किए हैं। तो हमारी रिलेशनशिप केवल भारत के बॉर्डर्स तक सीमित नहीं है, ये इसके बियॉन्ड इंडियाज बॉर्डर है। अगर इसको अगर आने वाले वर्षों में देखा जाए या एक एक रिलेशनशिप का एक ब्रॉड होराइजन देखा जाए। इसके साथ साथ जब हम को डेवलपमेंट और को प्रोडक्शन की बात करते हैं तो मुझे लग रहा है कि दोनों देशों ने ऑलरेडी इस संबंध में जो प्रयास शुरू कर दिए हैं।
जो राफेल एरोप्लेन है वहाँ पर भारत की मिसाइल सिस्टम जिसमें अस्त्रा और ब्रह्मोस दोनों को इंटीग्रेट करने का कार्यक्रम शुरू हो गया है। और आपको पता होगा Rafale is a very popular aeroplane जो कि क्रोएशिया में जा रहा है, यूएई में बिक रहा है लगभग 90 एरोप्लेन, ग्रीक के साथ उनका समझौता हुआ है, ग्रीस के साथ, इसके साथ साथ और भी कंट्री उसको बाय करने के इच्छुक है। जब फ्रांस अपना एरोप्लेन बेचेगा तो भारत के साथ में जो इंस्ट्रूमेंट्स होंगे वो बिकेंगे। तो मुझे लग रहा है कि ये जो रिलेशनशिप है ये ट्रस्ट पे, रूल ऑफ लॉ पे, रिस्पेक्ट फॉर सॉवरेनिटी पे और जो रिस्पेक्ट फॉर ह्यूमन राइट्स पे और जो स्ट्रेटजिक ऑटोनॉमी, जिसमें कि अगर नाटो का मेंबर होते हुए भी उन्होंने कई बार भारत के पक्ष में बहुत ही एक इंडिपेंडेंट व्यू लिया है। और इसके साथ साथ ग्लोबल अफेयर्स में भी भारत का जो सहयोग है फ्रांस के साथ बहुत ज़्यादा है। मुझे लग रहा है कि आने वाला जो ये समय होगा इसमें हम नई ऊंचाइयां भारत और फ्रांस के दोनों देशों के रिश्तों में देखेंगे।
बिल्कुल यही उम्मीद करते हैं प्रोफेसर राम। एम्बेसडर वीरेंद्र, आपसे जानना चाहेंगे कि इस विजिट का पॉलिटिकल एंड स्ट्रेटेजिकल क्या सिग्निफिकेंस?
भाई <clears throat> इसका सिग्निफिकेंस ये है कि इंडिया की इज्जत बढ़ती है, कि इंडिया को बड़े बड़े मुल्क they are seeking India out. तो इंडिया को वर्ल्ड स्टेज पे अगर ज़्यादा बड़ा रोल मिलता है तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बढ़ जाती है। और इस कॉन्टेक्स्ट में मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारा जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है इस साल, और प्रधानमंत्री ने बहुत समझदारी के साथ उस जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी की अंडरलाइंग थीम एक वसुधैव कुटुंबकम बनाया है, जो कि इस रिस्पॉन्सिबिलिटी का प्रतीक है कि हम सिर्फ अपने लिए काम नहीं करें, अपने नेशनल इंटरेस्ट की तो बड़ी नेचुरल चीज़ है कि हर देश जो है वो नेशनल इंटरेस्ट अपने सेल्फ इंटरेस्ट में काम करता है, लेकिन उस सेल्फ इंटरेस्ट को हम नैरोली डिफाइन नहीं करके एक ब्रॉडर कॉन्टेक्स्ट में, एक लॉन्ग टर्म फ्रेमवर्क में देखें और एक वसुधैव कुटुंबकम के परिप्रेक्ष्य में देखें, तो ये जो हमारी बढ़ती हुई रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो इन विजिट से नज़र आती है, हमारा इंडियन भी देखता है कि कि इंडिया इस पोजीशन में है आज कि इंडिया दुनिया को एक रास्ता दिखा सकता है।
हम्म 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 बिल्कुल।
मैं जानबूझकर विश्व गुरु का एक टर्म इस्तेमाल किया गया है, वो मेरा ख्याल है थोड़ा बहुत प्रिजम्पचुअस है इस वक्त।
हम्म हम्म
हम विश्वगुरु हम अपने को नहीं मानना चाहिए, लेकिन हम आईना दिखा सकते हैं, रास्ता दिखा सकते हैं कि लड़ाई झगड़ों के बजाय, अपने नैरो स्वार्थ को करने की बजाय हम एक सही रास्ते पे चल के, एक वसुधैव कुटुंबकम के रास्ते पे चल के दुनिया की जो मुश्किलात हैं, दुनिया की प्रॉब्लम्स हैं, उनको सॉल्व करें और आगे बढ़ें।
हम्म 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 जी बिल्कुल। तो जिस तरह से कि एम्बेसडर साहब ने कहा कि वसुधैव कुटुंबकम की बात कही है कि सिर्फ अपने लिए ही नहीं बल्कि दुनिया को एक रास्ता दिखाएंगे।
डॉक्टर शीतल, आपसे जानना चाहेंगे कि हम सिग्निफिकेंस की बात कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर की जो फ्रांस में विजिट रही है उसकी, ना सिर्फ ये इंडिया या फिर फ्रांस के लिए इम्पोर्टेंट है बल्कि इसका सिग्निफिकेंस वर्ल्ड वाइड भी है। आप क्या कहेंगे?
इसका सिग्निफिकेंस नीता तीनों जगह है, इंडिया के लिए है, फ्रांस के लिए है, हमारी रीजन के लिए है और ग्लोबल लेवल पे है।
हम्म
अब किस तरीके से इंडिया फ्रांस हमने डिटेल में डिस्कस किया, जो कि प्रोग्रेसिव अपवर्ड मोमेंटम है।
हम्म
जो रीजन है हमारा, जिसमें कि काफ़ी हद तक हम वेस्टर्न पर्सपेक्टिव से देखें तो एशिया में चाइना है, इंडिया है, पाकिस्तान है, इधर ईस्ट एशिया के देश हैं और इधर रशिया है। अब आप इस इस सारे के सारे आधे ग्लोब को देखें तो इसमें मेजॉरिटी ऑफ द पॉपुलेशन तो आधे ग्लोब में है और काफ़ी हद तक डेवलपिंग से लेकर डेवलप्ड सारी कंट्रीज़ और इवन अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं। तो इन इन कंट्रीज़ के बीच में इंडिया का क्या रोल है? इंडिया जो है ग्लोबल लीडरशिप ले सकता है, जैसे ग्लोबल साउथ में अभी एम्बेसडर साहब बता रहे थे जी ट्वेंटी में हमारी क्या भूमिका है कि हम सिर्फ अपने इंटरेस्ट को ना देखें, सबके देखें।
हम्म हम्म हम्म
और इसमें प्रधानमंत्री जी ने बड़ा अच्छा किया कि उन्होंने कहा अफ्रीकन यूनियन को यूरोपियन यूनियन की तरह एक देश, एक एंटिटी की तरह इसमें देखा जाए और जी ट्वेंटी में शामिल किया जाए।
हम्म
तो इनडायरेक्टली हम क्या है कि हम एक ऐसे लीडरशिप को अज्यूम करते हैं कि हम ग्लोबल साउथ की लीडरशिप ले रहे हैं और इसमें हम जो वो पिवोटल पॉइंट या नो, नोडल पॉइंट हो जाएंगे जिसको कि वेस्ट आकर हमसे आ, हमें उस उस लेवल पर देखता है, स्ट्रैटेजिक लेवल पे देखता है कि इंडिया में ये कैपेसिटीज़ हैं, इंडिया इनको लीड कर सकता है। और ये ये बहुत इंपॉर्टेंट एक मैसेज बाकी कंट्रीज़ को भी देता है जिनके साथ हमारी थोड़ी सी आप कह सकते हैं तनाव है बॉर्डर को लेकर या इसके, कि इंडिया के साथ जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट सपोर्ट जो है सारे वेस्टर्न पावर्स का है।
हम्म हम्म
एक चीज़ आप बहुत इंपॉर्टेंट देखिए कि रशिया यूक्रेन वॉर ने हमें क्या दिखाया।
हम्म
रशिया यूक्रेन वॉर ने ये तो साबित कर दिया कि मिलिट्री माइट और ट्रेडिशनल डिप्लोमेसी जो है कहीं जाके फॉल फ्लैट हो जाती है, उसकी लिमिटेशंस हैं, वो कुछ कुछ हद से आगे नहीं बढ़ सकती। कहाँ सोचा जा रहा था यूक्रेन जो है इतने वर्षों तक, इतने समय तक, लंबे समय तक रशिया को झेल पाएगा या नहीं। हालांकि सब जानते हैं कि किस तरीके से वेस्ट उसको मदद कर रहा है और रशिया की कितनी कैपेसिटीज़ हैं, चाइना कितना इनडायरेक्टली सपोर्ट करता है ग्लोबल फोरम्स पे। बट ना तो नेटो का मेंबरशिप देना भी बहुत खतरनाक है इस स्टेज में, क्योंकि देन आर्टिकल फाइव ट्रिगर हो जाएगा और फिर तीसरा विश्व युद्ध तो फिर दरवाजे के वक्त शुरू ही हो जाएगा। तो नाटो की मेंबरशिप, ईयू की मेंबरशिप, कहीं ना कहीं ट्रेडिशनल डिप्लोमेसी की अपनी लिमिटेशंस होती हैं। तो ऐसे में क्या इंपॉर्टेंट है, आप यहाँ पे रिजिडिटी छोड़कर जो अपना तनाव है या अपनी जिसको आप कह सकते हैं एक एक पोस्चरिंग है कि हम एक मिलिट्री माइट हैं, जो चाइना यदा कदा साउथ चाइना सी में तो आप देख ही रहे हैं कितनी इंडो पैसिफिक में इश्यूज क्रिएट कर रहा है। तो मिलिट्री माइट को छोड़कर एक ऐसी पावर बनने की कोशिश करें जिसका तालमेल से संबंध हो, बजाय कि किसी के ऊपर मस, मिलिट्री मसल फ्लेक्सिंग का।
हम्म
और इसमें जो है India fits the bill perfectly. India की वो इमेज है, इंडिया की वो छवि है, इंडिया की वो कैपेसिटीज़ है कि वो जो डेवलपिंग एक वर्ल्ड है या ग्लोबल साउथ है उसका लीडरशिप रोल अज्यूम कर सकता है।
हम्म
जस्ट अज्यूम नहीं कर सकता, उसको दर के मतलब उसको पूरा नैया पार करा सकता है मैं कहूँगी। और उसके लिए ये इंडिया की कैपेसिटी जो है वो वेस्ट और ईस्ट के बीच में, नॉर्थ और साउथ के बीच में बड़ा अच्छा कॉन्ड्यूट है, बहुत अच्छा कनेक्ट है जो जो कनेक्ट करता है अंडर डेवलप्ड और डेवलपिंग और डेवलप्ड नेशंस को।
जी बिल्कुल, तो आप तीनों ने समय निकाला, वक्त निकाला और स्टूडियो में आए और तमाम अहम जानकारी हमें दी, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो हमारे तीनों ही गेस्ट बहुत तफसील से उन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री मोदी जो अभी फ्रांस गए, क्या सिग्निफिकेंस है उनकी इस विज़िट का। ना ये सिर्फ फ्रांस और इंडिया के लिए बहुत ही सिग्निफिकेंट है, बल्कि पूरे अगर हम ग्लोबली हम इसकी बात करें तो इट्स ये बहुत हद तक एक पॉजिटिव इम्पैक्ट करेगी और बेनिफिट करेगी। तो आज के हमारे प्रोग्राम में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं हमारा हमारी आज की पेशकश आपको पसंद आई होगी। आपको हमारा ये प्रोग्राम कैसा लगा आप हमको ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है ddurduspecials at gmail dot com. इसी के साथ हमें और हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। आदाब।